नमस्कार दोस्तों, आज का ये जो प्लान है वो 25 बाई 40 के प्लाट के ऊपर पूरा प्लान रेडी किया गया है। वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग ये प्लान रेडी किया गया है। 40 फीट इस प्लाट की जो लंबाई है वो 40 फीट है, चौड़ाई है वो 25 फीट है, पूरा वास्तुशास्त्र के अनुसार है। तो दिशाओं का मेजरमेंट मैंने आपको यहाँ पर समझाने के लिए लगा रखा है। यहाँ पर ये पूर्वमुखी मकान यानी East Facing मकान है, आगे से मेन रोड निकल रही है। इधर आपके उत्तर दिशा है यानी नॉर्थ दिशा है, पीछे में आपके पश्चिम दिशा यानी वेस्ट है, और इस साइड में आपके दक्षिण दिशा यानी साउथ है। ठीक है, अब आपको मैं पूरा प्लान अच्छे से समझा देता हूँ, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, पूरा वास्तु के अनुसार है तो समझना ज़रूरी है वीडियो। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है ये आगे से रोड निकल रही है और East Facing पूर्व मुखी मकान है। 25 फीट इसकी आगे से चौड़ाई है, 40 फीट इसकी लंबाई है। तो वास्तुशास्त्र के अनुसार पूर्व मुखी मकान का जो मेन गेट है वो आपका यहाँ लगेगा। यहाँ आप देख रहे हैं गेट का हमने ऑप्शन दे रखा है, तो यहाँ पर आपका लोहे का गेट लगेगा। इसके बाद जैसे ही आप अंदर एंटर करेंगे तो जो ये आप खाली जगह देख रहे हैं, ये खाली जगह पूरी आपकी पार्किंग एरिया है। पूरा गाड़ी पार्क करने के लिए, four wheeler two wheeler park करने के लिए हमने ये पार्किंग एरिया रखा है। तो काफ़ी स्पेसफुल आपकी ये पार्किंग होगी। इस पार्किंग का जो मेजरमेंट है वो आपका होगा 16 फीट तो इसकी लंबाई है, 16 फीट लंबाई है, और जो इसकी चौड़ाई होगी वो आपकी होगी 10 फीट। तो 10 बाई 16 काफ़ी स्पेसफुल पार्किंग होती है। और पार्किंग के अंदर इधर आप जो ये ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पर आप भूमिगत जो आपके पानी का जो टैंक है वो आपका यहाँ लगाएंगे, क्योंकि वास्तु के अनुसार ये आपकी ईशान दिशा है और ईशान दिशा में आपका भूमिगत पानी का टैंक लगेगा जो काफ़ी शुभ होगा। उसके बाद में आगे चलते हैं। आगे चलने पर आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने गेट लगा रखा है। तो आपके घर की जो मेन चौखट है वो यहाँ पर लगेगी आपकी। इस गेट से आप जैसे घर के अंदर एंटर करेंगे तो आपके राइट हैंड साइड में आप देख रहे हैं मैंने सीढ़ियाँ दी है। क्लॉकवाइज ये सीढ़ियाँ आपकी छत के ऊपर चली जाएगी। काफ़ी सुंदर ये सीढ़ियाँ लगेगी। इस साइड में आप अपने ओपन रख सकते हैं, सीढ़ियों से काफ़ी अच्छी रोशनी आएगी जिससे आपके घर के अंदर। उसके बाद में ये जो आप स्पेस देख रहे हैं, ये जो इतना स्पेस है ये पूरा स्पेस आपका घर का आंगन है, यानी कि आपके घर का ये हो गया हॉल। काफ़ी स्पेसफुल ये हॉल रहेगा आपके घर का। इसका जो मेजरमेंट है वो मैं आपको बता दूं, 13 फीट इसकी ऐसे चौड़ाई रहेगी। ठीक है दोस्तों, 13 फीट इसकी चौड़ाई है और 10 फीट इसकी ऐसे लंबाई रहेगी। तो 10 बाई 13 का ये आपका हॉल हो गया है। काफ़ी सुंदर ये हॉल है आपका। हॉल के अंदर आप देख रहे हैं साइड में हमने दो विंडो दी है, दो खिड़कियां हैं जो आपके बाहर की तरफ ओपन होगी, जिससे हॉल में काफ़ी अच्छी आपकी रोशनी आएगी और पॉजिटिव एनर्जी से आपका हॉल भरा रहेगा। उसके बाद में दोस्तों आप ये जो स्वास्तिक का निशान देख रहे हैं, इस गेट से हम जैसे अंदर आएंगे ये इतना स्पेस हमने पूजा घर का दिया है। घर में पूजा घर होना बहुत ही अनिवार्य होता है और बहुत शुभ होता है। तो जैसा कि ये ईशान कोण हो गया आपका, तो यहाँ पर हमने पूजा घर दिया है वास्तु के अकॉर्डिंग, तो ये आपका हो गया पूजा घर।
ये आपका पूजा घर हो गया, काफ़ी सुंदर है। चार फीट इसकी चौड़ाई है और लगभग इसकी आठ फीट इसकी लेंथ रहेगी। तो चार बाई साढ़े आठ तक इसकी लेंथ रहेगी। काफ़ी सुंदर ये आपका यहाँ पर पूजा घर लगेगा। इसकी एक खिड़की हमने इधर दी है, आप चाहें तो इधर भी दे सकते हैं, आपके पास दो ऑप्शन है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में इस गेट से वापस आप हॉल में आइए। हॉल में आएंगे तो इस साइड में देखिए कि अग्निकोण है आपका, क्योंकि ये दक्षिण और जो पूर्व दिशा होता है ये अग्निकोण का होता है। तो अगर आपका घर पूर्व मुखी है तो आपका जो रसोई घर है वास्तु के अकॉर्डिंग वो यहीं बनेगा। तो यहाँ पर आपका हो गया किचन, ये आपका हो गया किचन, यहाँ पर आपका हो गया रसोई घर। रसोई घर का मेजरमेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। रसोई घर का मेजरमेंट आपके होगा नौ फीट इसकी ऐसे चौड़ाई है, ठीक है दोस्तों, और साढ़े आठ फीट इसकी लेंथ है। तो ये साढ़े आठ बाई नौ फीट का रसोई घर है, जिसकी दो खिड़कियां दी हमने रसोई घर में, जिससे रसोई घर में काफ़ी अच्छी रोशनी रहेगी। दिन में भी आपको लाइट जलाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। इस साइड में बाहर की तरफ एक खिड़की हो जाएगी, एक खिड़की आपकी विंडो साइड में हो जाएगी। तो ये आपकी विंडो हो गई है और एक विंडो आपकी इधर हो गई है। और तो आपका रसोई घर काफ़ी ये सुंदर लगेगा। उसके बाद आप हॉल में चलिए। हॉल में चलने के बाद इधर मैंने आपको सीढ़ियों का ऑप्शन आपको बताया दिया, क्लॉकवाइज ऊपर जा रही है। इसके ठीक सामने हम जाएंगे तो आप ये जो एक गेट देख रहे हैं, इस गेट से जैसे ही हम अंदर एंटर होंगे तो इस साइड में ये देखिए आपका कॉमन हमने लेट बाथ रखा है। तो कॉमन लेटरिन बाथरूम रखा है, ये कॉमन भी रहेगा और इसमें गेट रहेगा, तो ये सेपरेट एकदम सेपरेट रहेगा। काफ़ी सुंदर ही आपका लेट बाथ लगेगा। कॉमन लेट बाथ है आपका। इसकी जो चौड़ाई है दोस्तों वो है चार फीट आठ इंच और जो इसकी लेंथ होगी वो आठ फीट तीन इंच होगी। तो चार फीट आठ इंच बाई आठ फीट तीन इंच काफ़ी स्पेसफुल आपका लेटरिन बाथरूम हो गया। और इसकी वेंटिलेशन विंडो हमने पीछे दे ही दी है। अब इस लेटरिन बाथरूम से जैसे ही हम बाहर आएंगे तो इस साइड में आप एक गेट और देख रहे हैं, ये गेट आपके रूम का है। तो आपका ये रूम है, काफ़ी स्पेसफुल ये आपका रूम रहेगा। इस रूम का जो मेजरमेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। रूम काफ़ी स्पेसफुल आपका और सुंदर ये रूम लगेगा। इस रूम की चौड़ाई है वो ग्यारह फीट दस इंच है और लंबाई है वो बारह फीट पाँच इंच है। तो आपकी ऐसे चौड़ाई होगी रूम की वो ग्यारह फीट दस इंच इसकी चौड़ाई रहेगी और जो इसकी लेंथ रहेगी वो होगी आपके बारह फीट दस इंच। तो काफ़ी स्पेसफुल आपके रूम है। इसकी एक खिड़की आपके इधर ओपन हो जाएगी विंडो, और एक विंडो देखिए इधर ओपन होगी, क्योंकि पीछे के साइड में हमने एक ओपन एरिया छोड़ा है जो आपके इस रूम से अटैच रहेगा। ये काफ़ी बड़ा ओपन एरिया हमने छोड़ा है ताकि पूरे घर का वेंटिलेशन रहे। अगर आपके आस पड़ोस में मकान है और आप विंडो अगर ओपन नहीं कर सकते तो आप इस वेंटिलेशन एरिया से पूरे घर में आपका वेंटिलेशन हो जाएगा। दोनों रूम की आपकी विंडो इसके अंदर ओपन हो जाएगी और काफ़ी सुंदर आपका घर लगेगा। तो बात करते हैं इस वेंटिलेशन एरिया की। तो ये वेंटिलेशन एरिया आपका हो गया है।
चार फीट चार इंच इसकी चौड़ाई होगी, चार फीट चार इंच इसकी वेंटिलेशन एरिया की चौड़ाई है। और जो ये रूम रहेगा आपका वो रहेगा आपका बारह बाई बारह का ये एक रूम हो गया आपका, सुंदर सा बारह बाई बारह फीट का रूम हो गया है, जिसका, जिसके अंदर इस वेंटिलेशन एरिया में जाने के लिए गेट रहेगा इस रूम में। इस रूम की खिड़की रहेगी और एक विंडो आपकी अगर इस साइड में जगह है तो आप एक विंडो इधर ओपन कर सकते हैं। रूम काफ़ी स्पेसफुल है बारह बाई बारह का और अच्छा आपका रूम लगेगा। और जितनी भी आपके जो विंडो रहेगी उनसे घर काफ़ी अच्छी रोशनी आएगी रूम में और पूरे घर में। तो दोस्तों पच्चीस बाई चालीस का आज का ये जो प्लान था काफ़ी हमने अच्छे से वास्तु के अकॉर्डिंग रेडी किया है। आपको अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज का ये प्लान I think आपको बहुत अच्छा लगेगा और यूजफुल भी रहेगा आपके। Thank you.